दो वर्ष बात आज से एक बार फिर हिमाचल प्रदेश में स्कूलों की असिस्मेंट परिक्षाएं शुरू हो गई है बीतर सान कुरोना संकत होने की कारण यह परिक्षा नहीं हो पाई थी इस साल कुरोना के मामले कम होने की कारण स्कूल भी खुल गई है और परिक्षाएं भी शुरू हो गई है लेकिन स्कूल प्रबंदन द्वारा बच्चों को कुरोना संकत से बचाने के लिए बच्चों में संक्रमन ना फहले इसको लेकर प्रबंद किये गई है कोविट के नियमों का पालन करते हुए चात्रों की thermal sanitization के बाद विद्याले में प्रवेश दिया जा रहा है। जी विवस्था तो हमारी तरफ से हमने कोई कमी नी रहने दी, SOP गाइडलाइन्स को फोलो करते हुए हमने पूरी विवस्था रखी है, हमने थर्मल स्कैनिंग बच्चों की प्रॉपर वे में की है, उसके बाद उनका hand sanitization के लिए फिर उनको कमरों में जाने दी है, one by one, आराम से बैठे हैं बच्चे, परिक्षा में कोई problem नहीं, हमारी तरफ से पूरी विवस्था थी, हमारे पास छटी और साथवी में round about 50-50 students, लेकिन कई बच्चे ऐसे हैं जो शुरू से ही online classes में भी नहीं रहें और वैसे जो पहले की परिक्षा थी, उसमें भी नहीं present थे, तो अभी भी वो ही बच्चे थे, बाकि आल्मोस्ट सभी बच्चे present हैं, नहीं, ऐसा कोई problem नहीं उन बच्चों को, जब उनके लिए स्कूल खुले थे, बड़े excited थे बच्चे, स्कूल बड़े एक दूसरे friends को देखके बड़े खुश हुए बच्चे, और अभी भी परिक्षा के दिनों में भी जैसे बच्चे हैं, आ रहे हैं, तो खुश है सभी, कि at least स्कूल खुले हैं और हम परिक्षा दे रहे हैं, जो परिक्षा का डर था मेरी ख्याल से उनके मन से निकल गया है, क्योंकि कई बच्चे ऐसे हैं, जो दो साल के बाद आए, लेकिन मुझे नहीं लगता कि उनमें कोई ऐसा रहा कि हमें कोई कमी लग रही है या क्या, जो गाइडलाइन्स उनको फोलो करने के लिए बोल रहे हैं, वो वैसे ही उनको अपलाई कर रहे हैं अपने उपर, बार-बार हाथ धो रहे हैं, खाने से पहले, फिर वाश्रूम जा रहे हैं तब भी वो फोलो कर रहे हैं गाइडलाइन्स को. फिल्ड एक्जेक्यूटिव, मोटर मग्यानिक और ड्राइवर, शांदार करियर समभावना हैं, वह इंडस्ट्री में बेहतरिन सैलरी पैकेज, तो आज ही कॉल करें, 9418035372 पर और इमेर से भीजे अपना बायो डाटा, hr.goingmotor.com पर